कि जीए जीएस से रिलेटेड तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी geography, history, science, economics, current affairs, इनसे रिलेटेड टोटल थर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद जेएच जीके यानी झारखंड जीके से रिलेटेड टोटल चालीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों। टोटल चालीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे झारखंड जीके से रिलेटेड। झारखंड जीके में दोस्तों आप लोगों को पता ही है, झारखंड का इतिहास, झारखंड का ज्योग्राफी, झारखंड का इकोनॉमिक, झारखंड का सर्वे, हर चीज़ पूछा जाएगा उसमें। उसके ऊपर मैं आप लोगों को हर चीज़ बताने वाला हूँ। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, एक वैकेंसी आई है दोस्तों, बहुत ही अच्छी, बहुत ही बड़ी वैकेंसी आई है jssc की दोस्तों, क्लर्क और स्टेनो की वैकेंसी। यानी बहुत सारे ऐसे पोस्ट है झारखंड में दोस्तों जो खाली पड़ी हुई है, वैकेंट है दोस्तों, तो उनको फिल करने के लिए क्लर्क और स्टेनो की वैकेंसी आई है दोस्तों। और काफ़ी बड़ी मात्रा में यह वैकेंसी आई है दोस्तों, यानी काफ़ी बड़ी भर्ती है दोस्तों। तो हर चीज़ हम लोग डिटेल में इस पर बात करेंगे दोस्तों। अगर बात करें तो इसमें जो है दोस्तों syllabus के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे, उसके बाद वैकेंसी की जो फॉर्म फिलअप स्टार्ट होने की जो डेट है दोस्तों उसके ऊपर चर्चा करेंगे, और हर चीज़ देखेंगे, शुल्क क्या लगने वाला है, कितनी सीटों पे वैकेंसी आई हुई है, हर चीज़ देखेंगे, डिटेल में देखेंगे दोस्तों। और उसके बाद भी अगर कोई किसी तरह की डाउट हो दोस्तों आपके मन में तो आप लोग जरूर मुझे कमेंट करें, कमेंट करके पूछ सकते हो। और बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अगर बात करें तो यह जो वैकेंसी है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे jssc jssc की है दोस्तों, यानी झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की यह वैकेंसी है, जो क्लर्क और स्टेनो की वैकेंसी है दोस्तों, दो हज़ार बाईस की वैकेंसी है और बहुत ही अच्छी पोस्ट है दोस्तों। अलग अलग विभाग में आपको क्लर्क और स्टेनो की पोस्ट मिलने वाली है दोस्तों, और काफ़ी अच्छी सैलरी है। हर चीज़ पे हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं दोस्तों सीटों की। दोस्तों अगर टोटल सीटों की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नौ सौ इक्यानवे यानी नाइन हंड्रेड नाइन्टी वन सीटों पे अलग अलग विभिन्न विभागों के भी नाम दिए गए हैं दोस्तों, जहां पे सीटों की जो संख्या है वो दी गई है, कहां पे कितने सीटों के लिए वैकेंसी आई है दोस्तों, हर चीज़ दिया गया है। हर चीज़ मेंशन करना इतने छोटे से बोर्ड में संभव नहीं था दोस्तों, इसलिए मैं वो सब मेंशन नहीं किया हूँ। बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब मैं मेंशन कर दिया दोस्तों, और बाकी जो डिटेल है वो मैं आप लोगों को दे दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों टोटल सीटों की अगर बात करें तो नौ सौ इक्यानवे सीटें, जैसा कि मैं बता चुका हूँ दोस्तों, नाइन हंड्रेड नाइन्टी वन सीटों के लिए वैकेंसी आई हुई है। थोड़ा सा आप लोगों को लाइट का प्रॉब्लम हो रहा होगा दोस्तों, मैं जान रहा हूँ थोड़ा सा यहाँ पे लाइट का प्रॉब्लम हो रहा होगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं अच्छे से आप लोगों को हर चीज़ बताऊँ और जो लाइट की प्रॉब्लम है वो जल्द से जल्द मैं ख़त्म करूँ। तो चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। और इन्फॉर्मेशन में किसी तरह कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों इन्फॉर्मेशन में प्रॉब्लम नहीं होगा। थोड़ा बोर्ड भी छोटा है, आप लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों, थोड़ा एडजस्ट कीजिए। बाकी मैं इन्फॉर्मेशन जो दे रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, उस पर थोड़ा ध्यान दें तो हर चीज़ बेहतर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगर अप्लाई डेट की बात करें तो अप्लाई डेट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अप्लाई डेट की अगर बात करें तो बीस मई से उन्नीस जून तक जो है दोस्तों आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर बात करें उन्नीस जून की दोस्तों तो उन्नीस जून तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और अगर फ़ी पेमेंट की बात करें दोस्तों तो बाईस जून तक जो है आप फ़ी पेमेंट कर सकते हो, और पच्चीस जून तक जो है दोस्तों आप अपना सिग्नेचर और फोटो अपलोड करके प्रिंट ले सकते हो। दोस्तों यानी उन्नीस जून तक रजिस्ट्रेशन करने का डेट है, उसके आगे जो है दोस्तों वो फ़ी पेमेंट करने का डेट है, और उसके बाद जो आपका सिग्नेचर है और फोटो अपलोड है वो करके अपना जो आप जो आपकी फॉर्म है दोस्तों उसे आप प्रिंट आउट ले सकते हो। तो ये डेट दी गई है दोस्तों यहाँ पे। आगे अगर बात करें एज की दोस्तों, तो एज आप यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह से पैंतीस वर्ष का एज यहाँ पे रखा गया दोस्तों, यानी एज क्राइटेरिया जो है वो अट्ठारह से पैंतीस वर्ष है दोस्तों। ये जनरल के लिए है। अगर बात करें दोस्तों O B C, S C, S T तो उनका जो रिजर्वेशन के अंदर जो एज आता है दोस्तों, यानी पाँच साल और तीन साल का जो छूट मिलता है वो मिलने वाला है, तो उसके लिए निश्चिंत रहें। आगे अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, तो यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें दोस्तों तो थ्री प्रोसेस है दोस्तों सिलेक्शन के। अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रिटन एग्जाम होने वाला है, स्किल टेस्ट होने वाले हैं और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी डी वी होने वाली है। तो इन तीनों चीज़ों को आप क्वालिफाई कर आप फाइनल लिस्ट में अपनी जगह बना सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यानी उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों syllabus को लेकर। दोस्तों अगर syllabus की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जाम syllabus जो दोस्तों टोटल थ्री पेपर होने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे paper type, subjects, total questions, marks और ड्यूरेशन, यानी कितना समय आपको मिलने वाला है पर पेपर के लिए दोस्तों वो यहाँ पे दिया गया। दोस्तों अगर बात करें syllabus की या exam pattern की, तो सिर्फ एक ही एग्जाम होने वाला है जी दोस्तों, यानी सिर्फ एक मुख्य परीक्षा होने वाला है। जैसा कि आप लोगों को पता है दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में कुछ परिवर्तन किए गए हैं syllabus में दोस्तों, जिसमें jssc के जितने भी एग्जाम्स हैं, चाहे वो ग्रेजुएट लेवल के हों, चाहे वो इंटर लेवल के दोस्तों, मैट्रिक लेवल के, जो भी एग्जाम्स होने वाले जो jssc कंडक्ट कराती है दोस्तों, उसमें केवल एक एग्जाम होने वाला है। पहले दो एग्जाम्स होते थे दोस्तों, पी टी या मेंस होते थे। जैसे अगर ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम्स हैं तो उसमें पी टी मेंस होती थी, लेकिन अब जो है दोस्तों केवल एक एग्जाम होने वाला है जो मुख्य परीक्षा के रूप में होगा। इसमें टोटल थ्री पेपर होंगे। जैसा कि आप लोग पता है दोस्तों jssc सीजीएल एग्जाम भी होने वाले हैं। फॉर्म फिलअप कब का हो चुका है दोस्तों, अब बहुत ही जल्द उसके एग्जाम भी होने वाले हैं, तो उसमें भी यही होने वाला है, केवल एक परीक्षा होने वाला है दोस्तों, मुख्य परीक्षा, जिसमें टोटल थ्री पेपर होने वाले हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ भी टोटल थ्री पेपर होंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा जो पेपर का माध्यम है दोस्तों, थोड़ा सा जो लेवल है वो थोड़ा सा यहाँ पे ईजी रहेगा। यहाँ पे यानी इंटर लेवल का यह एग्जाम है तो जो पेपर है वो ईजी रहेगा दोस्तों, और जो सी सी जी एल की एग्जाम है यानी jssc सीजीएल की जो एग्जाम दोस्तों, थोड़ा सा पेपर टफ होगा। कैसा क्या पेपर है उसके बारे में मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, आप लोग निश्चिंत रहें, हर चीज़ में डिटेल में बताऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो पेपर वन है वो पेपर वन जो है दोस्तों वो लैंग्वेज पेपर का है, यानी हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साठ परसेंट जो है वो हिंदी से और साठ परसेंट जो है दोस्तों वो इंग्लिश से पूछे जाएंगे। टोटल एक सौ बीस परसेंट पूछे जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वालिफाइंग पेपर है, यानी थर्टी परसेंट मार्क्स आपको लाना है पेपर वन में, जिससे यानी इसके जो मार्क्स हैं फाइनल मेरिट में ऐड नहीं किए जाएंगे दोस्तों, केवल क्वालिफाई आपको करना है, थर्टी परसेंट मार्क्स आपको लेकर आना है पेपर वन में। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो टोटल प्रश्नों की संख्या वो एक सौ बीस है, और अगर मार्क्स की बात करें यानी थ्री सिक्सटी मार्क्स के लिए होगा, और समय जो है वो दो घंटे का आपको मिलने वाला है। दोस्तों अगर बात करें मार्क्स की तो आपको एक क्वेश्चन पे थ्री मार्क्स मिलने वाले हैं, जिसमें यानी एक क्वेश्चन पे आपको थ्री मार्क्स मिलने वाले हैं दोस्तों। और अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपके एक नंबर काट ली जाएंगे। तो इस तरह नेगेटिव मार्किंग भी है, तो आप लोग ध्यान रखें दोस्तों, जब भी पेपर सॉल्व कर रहे हो तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें, अपनी जो तैयारी है उस पर मेहनत करें दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे दोस्तों। अगर बात करें पेपर टू की, तो आप पेपर टू देख सकते हो दोस्तों, रीजनल लैंग्वेज से रिलेटेड पेपर है, यानी पेपर टू जो है दोस्तों वो क्षेत्रीय भाषा से रिलेटेड है, रीजनल लैंग्वेज से रिलेटेड है दोस्तों, जिसमें खोरठा, संथाली, ये सब सारे लैंग्वेज आप देख सकते हो। यहाँ पे काफ़ी लैंग्वेज है दोस्तों, मैं यहाँ पे डाल दिया हूँ, आप इसे देख सकते हो। इसमें सारे लैंग्वेज का डिटेल दिया गया, उर्दू है, खोरठा है, संथाली है, ये सारे यहाँ पे दिए गए हैं दोस्तों, आप इसे एक बार चेक कर लें। और उसी प्रकार से जिसमें आप ईजी फील करो, जिससे यानी जिस लैंग्वेज पेपर में आप ईजी हो आपके लिए, उसे ही चूज़ करें। वैसे इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ दोस्तों, पूरा सीरीज में लेकर आऊँगा दोस्तों, हर चीज़ मैं बताने वाला हूँ। आप लोग चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं बता दिया हूँ कि सेकंड पेपर जो है वो रीजनल लैंग्वेज से रिलेटेड है, जिसमें टोटल सौ प्रश्न होने वाले हैं। और अगर मार्क्स की बात करें तो तीन सौ मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। और समय की अगर बात करें दोस्तों तो दो घंटे का समय आपको मिलने वाला है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें दोस्तों पेपर थ्री की, तो पेपर थ्री जो है वो जीके जीएस से रिलेटेड है दोस्तों, जीके जीएस से रिलेटेड पेपर है। और इसमें टोटल प्रश्नों की संख्या जो है दोस्तों वो एक सौ बीस होने वाली है। और अगर मार्क्स की बात करें दोस्तों तो मार्क्स जो है दोस्तों वो तीन सौ साठ यानी तीन सौ साठ नंबर के लिए जो पेपर है वो होने वाला है। और समय की अगर बात करें तो आप देख सकते हो इसमें भी आपको दो घंटे का समय मिलने वाला है। तो इसी प्रकार से दोस्तों बात करें तो टोटल थ्री पेपर होने वाला है। थोड़ा तो मैं यहाँ डिटेल में बात करूँ दोस्तों पेपर थ्री के ऊपर कि पेपर थ्री जो है दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आप यहाँ पे देख लें कि जीए जीएस से रिलेटेड तीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यानी geography, history, science, economics, current affairs, इनसे रिलेटेड टोटल थर्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके बाद जे एच जी के यानी झारखंड जीके से रिलेटेड टोटल चालीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों, टोटल चालीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे झारखंड जीके से रिलेटेड। झारखंड जीके में दोस्तों आप लोगों को पता ही है, झारखंड का इतिहास, झारखंड का ज्योग्राफी, झारखंड का इकोनॉमिक, झारखंड का सर्वे, हर चीज़ पूछा जाएगा उसमें। उसके ऊपर भी मैं आप लोगों को हर चीज़ बताने वाला हूँ। आगे अगर देखें दोस्तों तो नेक्स्ट जो है वो कंप्यूटर, जिसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चन पूछा पूछे जाएंगे दोस्तों। सिर्फ कंप्यूटर ही नहीं है, कंप्यूटर और कंप्यूटर टंकन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें टोटल प्रश्नों की संख्या फिफ्टी होने वाली है दोस्तों। इस प्रकार से पेपर थ्री का मैं डिटेल में आप लोगों को बता दिया हूँ, किसी तरह का कोई डाउट यहाँ पे नहीं होना चाहिए आप लोगों को दोस्तों। और उसके बाद हम लोग बात करेंगे दोस्तों फ़ी को लेकर। अगर फ़ी की बात करें दोस्तों तो जनरल, O B C, E W S इनके लिए जो फ़ी है वो हंड्रेड रुपये है, यानी सौ रुपये है दोस्तों। और अगर S C S T category की बात करें तो उनको सिर्फ पचास रुपये लगने वाले हैं। अगर चालीस परसेंट से ऊपर हैंडीकैप्ड कोई है दोस्तों तो उनको किसी तरह का कोई फ़ी नहीं लगने वाला है। तो ये सब डिटेल है दोस्तों जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और इसके बाद भी किसी तरह कोई भी प्रश्न हो, किसी तरह कोई भी डाउट हो दोस्तों, तो आप लोग प्लीज़ मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो।
चलिए आगे देखते हैं। बाकी जो सैलरी है दोस्तों, सैलरी के ऊपर हम लोग देख लेते हैं। सैलरी की अगर बात करें दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो क्लर्क की जो सैलरी है दोस्तों वो यहाँ पे आप देख सकते हो उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये। काफ़ी बड़ी सैलरी दोस्तों, काफ़ी अच्छी सैलरी है। तो आप लोगों को बहुत मेहनत करना है ये सैलरी लेने के लिए दोस्तों, ये पोस्ट लेने के लिए। तो क्लर्क की सैलरी मैंने बता दिया उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये है। उसके बाद अगर स्टेनो की बात करें दोस्तों, स्टेनो की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये है दोस्तों, जो काफ़ी बड़ी सैलरी है। तो आप लोगों को बहुत मेहनत करना है दोस्तों। स्टेनो और क्लर्क की जो वैकेंसी आई हुई है दोस्तों, इसके ऊपर आपको काफ़ी मेहनत करना है। कैसे क्या syllabus डिटेल में होने वाला है, कैसे आपको तैयारी करनी है, क्या पढ़ना है दोस्तों, उसके ऊपर मैं आप लोगों को बताऊंगा। बुक क्या होने वाला है, बुक के लिए भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन कौन से बुक आपको पढ़ने हैं और syllabus कैसे कंप्लीट करना है इतने कम समय में। तो ये हो गया दोस्तों, मैं सैलरी आप लोगों को बता दिया हूँ, बाकी जो डिटेल है वो भी मैं आप लोगों को बता दिया दोस्तों। अब मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आप लोगों को किसी तरह कोई भी डाउट होगा। अगर इसके बाद भी कोई डाउट हो दोस्तों तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों की डाउट क्लियर करूँगा दोस्तों। और बाकी जो फिजिकल है दोस्तों, फिजिकल की अगर बात करें तो बिहार एस आई का फिजिकल होने वाला है, एम पी कांस्टेबल का फिजिकल होने वाला है। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों यू पी एस आई का भी फिजिकल होने वाला है दोस्तों। तो इन सभी फिजिकल से रिलेटेड भी मैं वीडियो आ, कुछ डाल चुका हूं और हर चीज़ मैं बताने वाला हूं दोस्तों कैसे आपको रनिंग क्या करना है दोस्तों। तो आप लोग बस चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। ओके दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। आगे के लिए हमारे साथ जुड़े, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे। Thank you दोस्तों, जय हिंद।